Hi everyone, welcome to all of you. आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं कि organicchemistry को कैसे पढ़ना है, हमें कौन सी कौन सी बुक्स फॉलो करने हैं, कौन से कौन से चैप्टर्स पढ़ने हैं और कौन से चैप्टर्स छोड़ देने हैं। अब देखिए जनरल स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम क्या आती है, वो कि कोई भी बुक लेके बैठ जाते हैं और फर्स्ट पेज से स्टार्ट करते हैं और लास्ट तक पढ़ते जाते हैं पढ़ते जाते हैं, उनको पता ही नहीं कि कौन सी रिएक्शंस काम की और कौन से चैप्टर्स पढ़ने हैं कौन से चैप्टर नहीं पढ़ने हैं। तो जनरली क्या करेंगे, अगर आपको लगता है कि आपकी organicchemistry वीक है, अब सबसे पहले क्या करेंगे, Clayden उठाएंगे, Clayden को पढ़ना स्टार्ट कर देंगे। अब Clayden तो इतनी मोटी बुक है, कब खत्म हो जाएगी, राइट। फिर Clayden खत्म खत्म होते होते तो आपके छह महीने खत्म हो जाएंगे, राइट। फिर उसके बाद क्या करेंगे, आपको Carruther भी पढ़ना है, Carruther भी 600-700 पेज की बुक है। उसके बाद कोई Nantz तो पढ़ी ही पड़ी है, तो आप क्या करोगे, तो आप तीनों बुक्स को एक साथ तो नहीं पढ़ोगे, आप एक दो ही पढ़ोगे, उसके बाद छोड़ दोगे। बट मैं आपको एक ऐसी टेक्निक आज बताने जा रहा हूँ जिससे आपकी तीनों बुक्स एक साथ हो जाएगी और उसमें से जितना भी आपको जरूरी है, स्पेशली नेट और GATE और पर्टिकुलर आपके जो सेट एग्जामिनेशन या फिर जेम एग्जामिनेशन के लिए होते हैं, तो उसके लिए मैं जो आपको स्ट्रेटेजी देने जा रहा हूँ उसी को ही आपको फॉलो करना है। अगर आपने ऑलरेडी organicchemistry कर दिया है और अगर आपको लगता है कि आपकी organicchemistry मतलब अभी भी इतनी स्ट्रांग नहीं है, तो पर्टिकुलर इस स्ट्रेटेजी को आप फॉलो करोगे तो आपकी बेनिफिट हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए इस पर्टिकुलर बात करो, अगर आपके पास Clayden Carruther Nantz book नहीं है तो प्लीज उसे डाउनलोड कर दीजिएगा, आपको कहीं से भी मिल जाएगी। ये तीनों बुक्स ऑलरेडी अवेलेबल है। अगर आपको बुक पीडीएफ में से पढ़ना अच्छा नहीं लगता तो आप इसको बाकी के जो प्लेटफॉर्म्स हैं वहीं से भी आप ऑर्डर भी कर सकते हैं, राइट। तो पर्टिकुलर आपको तीनों, मतलब कोई भी एग्जामिनेशन अगर बात करूँ CSIR-NET PG level की कोई भी एग्जामिनेशन होगी तो उसके लिए आपको ये तीनों बुक ही पढ़ना है पर्टिकुलर organicchemistry के लिए, राइट। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो अपना जो organicchemistry का सिलेबस है उसमें पर्टिकुलर क्या है आपके पास, तो सबसे पहले आपको जीओसी से स्टार्ट करना है। तो जो देखो जो जीओसी है वो organicchemistry की लैंग्वेज है, अगर आपको उसकी लैंग्वेज आती होगी तो आपको organicchemistry बहुत अच्छे से आएगी। डजेंट मैटर कि जीओसी के एग्जाम में जो क्वेश्चंस आते हैं वो आपसे हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं वो छोड़ दीजिए, बट जीओसी को बिना मतलब बिना छोड़े तो उस, वो आपको organicchemistry आ ही नहीं सकती, राइट। तो organicchemistry करने के लिए आपको जीओसी तो करना ही करना है। तो जीओसी के लिए आप क्या कर सकते हैं पर्टिकुलर, तो जीओसी में जो इफेक्ट है अपनी इंडक्टिव इफेक्ट, इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट, वो सब पढ़ना है और उसके बाद एरोमेटिसिटी पढ़ना है। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, उसके लिए आपको बुक्स फॉलो करने की भी जरूरत I don't think की कोई जरूरत है। पर्टिकुलर आप वीडियो देख सकते हैं, यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल है एरोमेटिसिटी और जीओसी पे, नोट्स भी आपको टेलीग्राम से कहीं पे भी मिल जाएगी, तो उसको आप पर्टिकुलर फॉलो कर सकते हैं। और अगर मैं Clayden की बात करूं तो देखिए आपको थोड़ा बहुत organicchemistry आता है तो आपको पर्टिकुलर पहले पेज से, मतलब फर्स्ट पेज से स्टार्ट करने की जरूरत नहीं है Clayden को। आप पर्टिकुलर क्या कीजिए, चैप्टर नंबर सेवन स्टार्ट कीजिए। तो Clayden का चैप्टर नंबर सेवन है जो कि है डीलोकलाइजेशन कॉन्जुगेशन, उसको पहले पढ़ लीजिए, ठीक। उसके बाद क्या कीजिए, एसिडिटी, बेसिसिटी और पीके। देखिए जो Clayden के जो क्वेश्चंस होते हैं वो ही एग्जाम में आते हैं। तो लास्ट टाइम I think दिसंबर 2019 में पिक्रिक एसिड वाला एक क्वेश्चन आया था, वो I think chapter number eight में से आया था, राइट। तो एग्जाम में आपको Clayden को तो बिल्कुल निग्लेक्ट नहीं करना है, वहीं से ही पढ़ना है, ठीक है। तो स्टार्ट कीजिए आप जीओसी से। जीओसी समझने के बाद आपने थोड़ी बहुत एरोमेटिसिटी के वीडियोस देख लेने हैं, फिर उसके बाद आपको चैप्टर Clayden का चैप्टर नंबर सेवन और Clayden का चैप्टर नंबर एट भी पढ़ लेना है, राइट। फिर उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाने हैं, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो सकता है कि आपसे ना हो पाए, प्लीज जीओसी में उतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जनरली क्या होता है, कोई भी अगर कितना भी अच्छा ऑर्गेनिक केमिस्ट हो फिर भी उसकी जीओसी क्वेश्चन मतलब गलती होती ही होती है जीओसी में, राइट। तो जीओसी को सिर्फ आप एज ए पढ़ना ही है, वो अगर नहीं हो रहा है क्वेश्चन तो छोड़ दो, कोई बात नहीं, बट एरोमेटिसिटी के क्वेश्चन होने चाहिए, ठीक है। तो जितनी प्रैक्टिस हो सकती है उतनी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, राइट। तो वंस आपका जीओसी अब कंप्लीट हो जाए उसके बाद आप स्टीरियो केमिस्ट्री स्टार्ट कीजिए। तो देखो स्टीरियो केमिस्ट्री में पर्टिकुलर क्या करना है, अगर आपको बुक फॉलो करनी है तो एक आती है डी नाशीपुरी बुक, ठीक है, बट वो इतनी बड़ी बुक है और उसमें से सारी चीजों की आपको जरूरत नहीं है, तो वो बुक्स आई डोंट थिंक कि कोई जरूरत है कि वो बुक पढ़ने की, राइट। बट अगर आप स्पेशली बुक्स पढ़ना चाहते हैं तो आप उसको फॉलो कर सकते हैं। प्लस स्टीरियो केमिस्ट्री के लिए क्या करना है, आपको वीडियोस देख लेने हैं, अगर वीडियो अवेलेबल है तो वीडियो देख लेने हैं, और नोट्स भी आई थिंक टेलीग्राम से अभी तो बहुत सारी नोट्स मिल रही हैं, तो वहीं से कोई भी नोट्स ले लो, या फिर अगर आप कोई भी कोचिंग ज्वाइन किया हुआ है तो उसको ही फॉलो कर लीजिए, ठीक है। तो वीडियो एंड नोट्स वहां से हो जाए। फिर उसके बाद Clayden का चैप्टर नंबर 14 पढ़ना है, ठीक है। अब देखो मैं सीक्वेंस दे रहा हूं आपको, वही सीक्वेंस को फॉलो करना है। Clayden का सेवन, चैप्टर नंबर 7 पढ़ा, उसके बाद चैप्टर नंबर 8 पढ़ा, अब आप चैप्टर नंबर 14 पढ़िए स्टीरियो केमिस्ट्री वाला, ठीक है। अब देखो आपने थोड़े बहुत वीडियोस देख लिए, थोड़ी बहुत नोट्स पढ़ लिए, फिर उसके बाद Clayden का चैप्टर नंबर 14 खत्म करके Clayden का चैप्टर नंबर 16 पढ़िए, ठीक है। कंफर्मेशनल एनालिसिस वाला जो एनालिसिस वाला जो चैप्टर है उसको पढ़ लीजिए, ठीक है। फिर 32 नंबर का चैप्टर और 33 नंबर का चैप्टर अभी नहीं पढ़ना है, ठीक है, उसको अभी आप छोड़ दीजिए, राइट। फिर आप जितने भी पीवाईक्यूज हो रहे हैं उतने सॉल्व कीजिए, अगर नहीं हो रहे तो कोई बात नहीं, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसमें स्टीरियो सिलेक्टिविटी आ रही है, डायस्टीरियो सिलेक्टिविटी आ रही है, ऐसे जो भी क्वेश्चंस हैं वो आई थिंक नहीं हो पाएंगे आपसे, क्योंकि आपने अभी थर्टी टू और 33 नंबर का चैप्टर अभी नहीं पढ़ा है, ठीक है। तो उसको बाद में पढ़िएगा, कब पढ़ना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो अभी सिर्फ आप ये नोट कर लीजिए कि आपको Clayden का चैप्टर नंबर 14 पढ़ना है और Clayden का चैप्टर नंबर 16 पढ़ना है, ठीक है। अभी आप स्क्रीनशॉट ले रहे हैं तो उसको स्क्रीनशॉट भी अभी ले सकते हैं, ठीक है, अगर आप नहीं लिख रहे हैं तो, राइट। नाउ जैसे ही आपकी Clayden का चैप्टर नंबर 16 और 16 खत्म हो जाए, उसके बाद आपको क्या करना है, थोड़े बहुत पीवाईक्यूज करने हैं। अगर हो पा रहा है तो ठीक है, नहीं हो पा रहा है तो कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बाद में हो जाएंगे, ठीक है। नाउ उसके बाद आपको पढ़ना है रिएक्टिव इंटरमीडिएट्स। अब देखो रिएक्टिव इंटरमीडिएट्स हमारे 6-7 रिएक्टिव इंटरमीडिएट हैं, उसमें से सारे बुक्स में पर्टिकुलर उसके चैप्टर नहीं दिए हुए, ठीक है। तो आपको रिएक्टिव इंटरमीडिएट्स के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, Clayden के चैप्टर नंबर थर्टी एट है जो अपना synthesis and reaction of carbene, तो कार्बिन पढ़ना है तो आपको ये जो Carruther का चैप्टर नंबर 4 और Clayden का थर्टी थर्टी एट नंबर का चैप्टर, ठीक है। तो 38 नंबर का चैप्टर पहले पढ़ना है, उसके बाद Carruther का चैप्टर नंबर 4 पढ़ना है, ठीक है। तो देखो आपकी दोनों बुक्स अभी पैरेलल चल रही है, थोड़ी देर बाद आपकी जो Nantz है वो भी आ जाएगी, ठीक है। फिर तीनों बुक एक साथ पैरेलल चलेगी, तो उसमें आपको मजा आएगा क्योंकि सारी चीज आपको अच्छे से समझ में आ रही होगी, ठीक है, और क्वेश्चंस भी हो जाएंगे इस वजह से, ठीक है। फिर उसके बाद आपको Clayden का चैप्टर नंबर 37 पढ़ना है जो कि रेडिकल रिएक्शंस है, और रेडिकल रिएक्शन जैसे Clayden में से खत्म हो जाए उसके बाद आपको Carruther का चैप्टर नंबर 4 पढ़ना है, ठीक है। तो दोनों एक साथ रेडिकल रेडिकल खत्म हो गए, राइट। तो ये दोनों इंटरमीडिएट आपको ये दोनों बुक से पढ़ने हैं। फिर उसके बाद कार्बेनायन, देखिए कार्बेनायन के जनरली इनोलेट केमिस्ट्री में यूज होता है, तो इनोलेट केमिस्ट्री के लिए आपको क्या करना है, Clayden का चैप्टर नंबर ट्वेंटी, अ, ट्वेंटी पढ़ना है, फिर 25, फिर 26 नंबर। तो ये सारे जो चैप्टर्स मैं आपको बता रहा हूँ उसी को सीक्वेंस में आप फॉलो करिएगा, ठीक है। अब देखो जैसे ये खत्म हो गया उसके बाद आप Carruther की बुक में चले जाइए। अब Carruther की यहाँ पे मैंने जितने भी चैप्टर्स आपको दिखाया है उसी को उसी सीक्वेंस में पढ़ना है, ठीक है। सीक्वेंस चेंज नहीं करना है, जो मैंने अभी सीक्वेंस दिया है उसी सीक्वेंस में आपको सारी चीजें पढ़नी है, राइट। अब देखो चैप्टर का, आ, Clayden, Clayden खत्म हो गई और Carruther भी खत्म हो गई। फिर उसके बाद Nantz का चैप्टर नंबर 6 पढ़ना है, formation of carbon carbon single bond via enolate anions, ठीक है। तो ये चैप्टर को आपको Nantz से पढ़ना है। देखिए शुरू में हम क्या कर रहे थे, अ, Clayden Carruther दोनों पढ़ रहे थे, अब साथ साथ में हमारी Nantz भी आ रही है, ठीक है। तो इन तीनों चैप्टर को आपको एक साथ पढ़नी है। अब आपके जो बाकी बचे Clayden के, आपके जो बाकी ये जो इंटरमीडिएट्स बचे, कार्बोकेटायन, कार्बिन, ठीक है, कार्बिन आ गया, अ, कार्बोकेटायन बचा है अभी आपकी, कार्बिन, अ, कार्बिन हो गया, कार्बोकेटायन बाकी है अभी, और बाकी के इलाइड्स बाकी है। तो इलाइड्स को भी मैं आगे बताऊंगा, वो रिएजेंट केमिस्ट्री में हमने उसको डाल दिया है, ठीक है। तो आपको रिएजेंट केमिस्ट्री में उसको पढ़ना है। नाउ आपके इंटरमीडिएट्स में ये जो मेजर 3 इंटरमीडिएट्स है वो खत्म हो गए। उसके बाद आपको पढ़ना है रिएक्शन मैकेनिज्म, राइट। अब देखो रिएक्शन मैकेनिज्म है 4 टाइप के होते हैं, अपनी एडिशन रिएक्शन होती है, एलिमिनेशन रिएक्शन, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन और रीअरेंजमेंट्स, राइट। तो इसी को, इसको भी मैंने, अ, डिवाइड कर दिया है, तो इसको आप कैसे पढ़ेंगे? देखिए, अ, एडिशन रिएक्शन आपको पढ़नी है तो आप क्या कीजिए, Clayden का चैप्टर नंबर 6 उठाइए और उसको पढ़ना स्टार्ट करिए, ठीक है। Clayden का चैप्टर नंबर 6, Clayden का चैप्टर नंबर 9, Clayden का चैप्टर नंबर 19 और Clayden का चैप्टर नंबर 20, ठीक है। तो वहीं से क्या हो जाएगा, आपकी एडिशन रिएक्शन कंप्लीट हो जाएगी। अब जैसे आपने एडिशन रिएक्शन कंप्लीट की, उसके बाद इनोलेट केमिस्ट्री, क्योंकि देखिए इनोलेट केमिस्ट्री में अपना इंटरमीडिएट, अ, कार्बेनायन जनरेट हो रहा है, बट वहां पे एडिशन रिएक्शन हो रही है, राइट। तो अब तो आपने ऑलरेडी इनोलेट केमिस्ट्री तो कंप्लीट कर दी है, तो आपको एडिशन रिएक्शन फिर से पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वही अपना आने वाला है वापस से इनोलेट केमिस्ट्री, राइट। तो यहां से आपको ये पढ़ लेना है, क्लियर। नाउ उसके बाद आपको ये जो आपका दिया हुआ है वही जो मैंने अभी बताया वही है, राइट। अब उसके बाद आपको एलिमिनेशन रिएक्शन पढ़नी है। तो अब एलिमिनेशन रिएक्शन के लिए क्या करेंगे आप, Clayden के चैप्टर नंबर को 17 है जो अपना Clayden का चैप्टर नंबर 17 है उसको आप उठाएंगे और वहीं से पढ़ना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। जैसे वो कंप्लीट हो जाता है उसके बाद आपको Carruther है जो उसका चैप्टर नंबर 2 पढ़ना है, ठीक है। क्लेड, अ, Carruther का चैप्टर नंबर 2 पढ़ लिया, उसके बाद आपको Nantz का चैप्टर नंबर 8 पढ़ना है, राइट। अब Nantz भी खत्म हो गई, Clayden, Carruther, Nantz। अब देखिए तीनों बुक्स एक साथ चल रही है हमारी, ठीक है। कुछ कुछ यहां से पढ़ रहे हैं, कुछ कुछ यहां से, कुछ कुछ यहां से, तो कभी तीन बुक्स एक साथ खत्म हो जाएगी हमें भी पता नहीं चलेगा, ठीक है। तो नाउ एलिमिनेशन रिएक्शन आपको यहीं से पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद आपको सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, अब देखिए सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के लिए पढ़ने के लिए आपको क्या करना है, Clayden का चैप्टर नंबर टेंथ, इलेवेंथ, फिफ्टींथ और ट्वेंटी फर्स्ट।
ठीक है, ये चारों चैप्टर्स को आपको पढ़ना है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के लिए, राइट। उसके बाद Clayden का चैप्टर नंबर 39 है जो कि डिटर्मिनेशन ऑफ रिएक्शन मैकेनिज्म है। उसमें कुछ, अ, थोड़ा फिजिकल टाइप का पोर्शन आता है, तो उसको अगर आप, उम, छोड़ना चाहे तो वो छोड़ भी सकते हैं, बट अगर आपको पढ़ना है तो आप वहीं से पढ़ सकते हैं, क्योंकि अभी अभी CSIR-NET में से कुछ कुछ क्वेश्चन वहां से आ रहे हैं, अगर मतलब ज्यादा क्वेश्चन नहीं आ रहे, बट हो सकता है कि एक दो क्वेश्चन, एक क्वेश्चन या वहां पे 2 मार्क्स का एक क्वेश्चन या फिर 4 मार्क्स का एक क्वेश्चन वहां से आ सकता है, ठीक है। तो अगर आपको वो पढ़ना है तो आप 39 चैप्टर भी पढ़ सकते हैं और सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन यहाँ से ऐसे खत्म हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद आपको रीअरेंजमेंट रिएक्शन, तो रीअरेंजमेंट रिएक्शन के लिए आपको Clayden का चैप्टर नंबर 36 पढ़ना है, पार्टिसिपेशन, रीअरेंजमेंट एंड फ्रेगमेंटेशन, ठीक है। अब जैसे ये खत्म हो जाता है उसके बाद आपको रिएजेंट केमिस्ट्री स्टार्ट करनी है, ठीक है। रिएजेंट केमिस्ट्री बहुत ही इंपॉर्टेंट है अपनी CSIR-NET के लिए, तो उसके लिए हम यहाँ पे जो रिएजेंट्स है उसको 3 पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, OMC reagent, right, OMC means organometallic reagents, फिर ऑक्सीडेशन रिडक्शन, ओके, और उसके बाद फंक्शनलाइजेशन ऑफ एल्कीन। तो रिएजेंट केमिस्ट्री को हमने 3 पार्ट में डिवाइड कर दिया। अब उसके बाद हमें ओएमसी रिएजेंट से स्टार्ट करना है, ठीक है। अब ओएमसी रिएजेंट के लिए आपको क्या-क्या पढ़ना है, Clayden का चैप्टर नंबर 9 पढ़ना है, ठीक है, using organometallic reagents to make a CC bond, right. उसके बाद आपको Clayden का चैप्टर नंबर 27 पढ़ना है, ठीक है। यहाँ पे आपका जो इंटरमीडिएट्स है, फॉस्फोरस इलाइट्स, सल्फर इलाइट्स, ये यहीं से कवर हो जाएगा आपका, ठीक है। तो उसके लिए आपको इंटरमीडिएट के लिए अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं, यहीं से ही आपका हो जाएगा, आ, ये चैप्टर, ठीक है। फिर उसके बाद आपको ऑर्गेनोमेटालिक केमिस्ट्री चैप्टर का क्ले-, आ, Clayden का चैप्टर नंबर 40 पढ़ना है, राइट। अब यहीं से क्या हो गया, अपना क्लेड, अ, जो Clayden है वो खत्म हो गया। फिर उसके बाद आपको Carruther स्टार्ट कर देना है। Carruther के लिए आपको ये मैंने जितने भी चैप्टर्स यहाँ पे मेंशन किए हैं उसी को उसी सीक्वेंस में पढ़ना है, ठीक है। सीक्वेंस नहीं चेंज करना। देखो मैं जहां से मैंने जीओसी से स्टार्ट किया उसी, उसी सीक्वेंस को अगर आप फॉलो करेंगे तो आपके में भी हो सकता है 3 टू 4 मंथ या फिर मैक्सिमम 5 मंथ में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री कंप्लीट हो जाएगी और सारे के सारी जो बुक्स है उसके जितने भी क्वेश्चंस हैं वो भी हो जाएंगे, ठीक है। तो ये आपका हो गया ओएमसी रिएजेंट और जो Nantz है उसका चैप्टर नंबर 7 पढ़ना है, ठीक है, फॉर ओएमसी रिएजेंट, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ऑर्गेनोमेटेलिक रिएजेंट्स है वो खत्म हो जाएंगे, ठीक है। नाउ उसके बाद आपको ऑक्सीडाइजिंग रिएजेंट और reducing reagent, which is the one of the most important topic for the GATE and for the CSIR-NET, right. तो उसके लिए आपको स्टार्ट करना है Clayden का नंबर, अ, Clayden का चैप्टर नंबर 23, फिर उसके बाद आपको Carruther में जाना है, वहां पे चैप्टर नंबर 6 और चैप्टर नंबर 7 पढ़ना है, ठीक है। जैसे ही वहीं से खत्म हो जाए उसके बाद आपको जो, अ, Nantz है उसका चैप्टर नंबर 4 पढ़ना है, ठीक है। तो ऐसे करके आपका क्या हो जाएगा, ऑक्सीडाइजिंग या रिड्यूसिंग रिएजेंट्स भी खत्म हो जाएगा, राइट। अब उसके बाद आपको करना है हेटेरोसाइक्लिक केमिस्ट्री। तो हेटेरोसाइक्लिक केमिस्ट्री के लिए आपको Clayden के चैप्टर नंबर 29, 20, अ, 30 एंड 31, ओके, ये तीनों चैप्टर्स आपको हीट्रोसाइक्लिक के लिए पढ़ने हैं, वही वहीं से क्वेश्चन आते हैं। और GATE की बात करो तो यहीं से कॉपी पेस्ट क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, तो उसको तो बिल्कुल नहीं छोड़ना है। नाउ उसके बाद आपको हीट्रोसाइक्लिक के रिलेटेड जितनी भी नेम रिएक्शन है उसके रिलेटेड आपको क्या करना है, एक बुक है जाई जैकली, उसमें बहुत सारी नेम रिएक्शन दी है, तो वहीं से आप कर सकते हैं। और आपने इतना जब पढ़ा है तो आपकी ऑलमोस्ट 90% नेम रिएक्शन तो वहीं से ही हो जाएंगी, जो हमने आगे पढ़ा ना बाकी का जो सिलेबस उसी में ही 90% तो आपकी हो जाएगी। तो जाई जैकली अगर आप रिफर करना चाहे तो कर सकते हैं, बट उसमें ज्यादा दिया नहीं है, सिर्फ जनरल रिएक्शन दी है, उसकी मैकेनिज्म दी है, और उसके जो एग्जाम्पल दिए वो रिसर्च पेपर के हैं और बहुत इतने मतलब कॉम्प्लेक्स टाइप के हैं, तो ऐसे क्वेश्चन नहीं आते हैं वहां पे CSIR-NET में, तो वो एग्जाम्पल करने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है। फिर उसके बाद आपको पेरिसाइक्लिक रिएक्शन, तो पेरिसाइक्लिक रिएक्शन के लिए आपको Clayden का चैप्टर नंबर 34 पढ़ना है, उसके बाद 35 पढ़ना है, ठीक है। यहीं से आपकी पेरिसाइक्लिक रिएक्शन में ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाएगी, बहुत अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट दिए हैं Clayden में, वो आप पढ़ सकते हैं, राइट। उसके बाद आपको Carruther का चैप्टर नंबर 3 पढ़ना है। देखिए Clayden ने क्या किया, आपका बेसिक्स कंप्लीट कर दिया, ठीक है, आपको बेसिक अच्छा हो गया। अब Carruther क्या देगा, आपको क्वेश्चंस देगा जो एग्जाम में आएंगे, ठीक है। और जो अपना Nantz है वो भी आपको क्वेश्चन देगा जो कि CSIR-NET में आ सकते हैं, और Clayden में से तो GATE में क्वेश्चन आएंगे कॉपी पेस्ट, राइट। तो बेसिक वहीं से करना है और Clayden के क्वेश्चन ही करने हैं तो GATE में काम आ जाएंगे, और CSIR-NET के लिए आपको Carruther और Nantz काम आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से आपका थर्ड, थर्ड नंबर का चैप्टर कंप्लीट हो गया और Nantz का आपका चैप्टर नंबर 9 कंप्लीट हो गया, ठीक है। फिर अगर बात इसके बाद भी आपको पढ़ना है पेरिसाइक्लिक रिएक्शन, तो उसके लिए आपको क्या करना है, जो एक बुक आती है pericyclic and photochemistry by Jagdamba Singh, उसको आप फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो उससे वहां से क्या कीजिए, सिर्फ जितने भी रिएक्शंस दिए उसको पढ़ लीजिए, क्योंकि आपने ऑलरेडी बहुत सारा आ, मतलब बेसिक्स तो कंप्लीट कर दिया है, तो अब उसकी जरूरत नहीं कि फिर से वन बाय वन पढ़ने की। आपको जितनी भी रिएक्शंस दी हुई है जगदम्बा सिंह में, वहीं से आप सिर्फ अपनी रिएक्शंस कर लीजिए, तो वहीं से भी आपके बहुत अच्छे से अच्छे कॉन्सेप्ट हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आपको करना है फोटोकेमिस्ट्री। फोटोकेमिस्ट्री के लिए आपको जगदम्बा सिंह पढ़नी है। Jagdamba Singh is one of the most important मतलब book for the Paris photochemistry, तो वहीं से करना है। अगर आपके वीडियोस पढ़ना, वीडियोस से देखना अच्छा लगता है वीडियोस देखिए, बट वीडियोस में क्या होता है ऊपर ऊपर से दिए हुए तो वो कंप्लीटली डेप्थ में नहीं जाता, वो चार पांच जो नेम रिएक्शन है फोटोकेमिस्ट्री के लिए उसी को पढ़ा लेते हैं और अच्छे से क्वेश्चन नहीं होते हैं, ठीक है। तो बुक फॉलो कीजिएगा, अगर आप पर्टिकुलर कोचिंग ज्वाइन किया है तो वहीं से जो जो भी वीडियोस है आपके उसको फॉलो कीजिएगा, ठीक है। बट यूट्यूब में आपको इतना ज्यादा नहीं मिलेगा, तो यूट्यूब से मतलब इतना ज्यादा एक्सपेक्टेशन मत रखिएगा। जगदम्बा सिंह में देख लीजिए या फिर अपने जो कोचिंग है उसको उसको फॉलो करिए, ठीक है ना। उसके बाद है अपना नेचुरल प्रोडक्ट। तो नेचुरल प्रोडक्ट के लिए सिंपली क्या करना है, बुक्स पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, एक नोट्स ले लो, नोट्स पढ़ डालो, ठीक है। बुक्स में अगर आपको पढ़ना है तो Clayden का चैप्टर नंबर 42 है, बट वहां से इतने ज्यादा कुछ क्वेश्चन आने वाले है नहीं, तो उसके लिए आपको पर्टिकुलर कोई बुक्स नोट्स ले लो, टेलीग्राम में आपको बहुत अच्छे अच्छे नोट्स मिल जाएंगे, तो वहीं से ही ले लो, ठीक है। और नेचुरल प्रोडक्ट यहाँ से आपका खत्म हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद आपकी स्पेक्ट्रोस्कोपी, तो स्पेक्ट्रोस्कोपी के लिए आपको क्या करना है, Clayden का चैप्टर नंबर थ्री पढ़ना है सबसे पहले। तो चैप्टर नंबर थर्ड है, वहीं से आपके बेसिक्स क्लियर हो जाएंगे, जो स्पेक्ट्रोस्कोपी के रिलेटेड जो आपके बहुत मतलब जो बेसिक क्वेश्चन है वहीं से हो जाएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद आपको Clayden का चैप्टर नंबर थर्टीन पढ़ना है, वन एच एन एम आर, तो वहीं से आपके प्रोटोन एन एम आर ऑलमोस्ट हो जाएगा। फिर उसके बाद एटीन्थ नंबर का जो चैप्टर है रिव्यू ऑफ स्पेक्ट्रोस्कोपी, वहीं से हो जाएंगे। अगर आपको क्वेश्चंस करने हैं तो आपको पाविया को फॉलो कर सकते हैं, Pavia is the standard book, वहीं से आपके बहुत अच्छे अच्छे मतलब क्वेश्चंस हो जाएंगे, ठीक है। और पीवाईक्यूज करने हैं, राइट now name reaction, तो नेम रिएक्शन के लिए मैंने पैसा जैसे पहले बोला कि जाय जैकली पढ़नी है, ठीक है, बट जाय जैकली की कोई जरूरत नहीं है, अगर आपको बहुत ज्यादा टाइम है तभी कर सकते हैं, और इतनी यूजफुल नहीं होगी आपको जाय जैकली, राइट। बट आप क्या कर सकते हैं, जितने भी अपनी Clayden Carruther Nantz पढ़े है उसी के जो नेम रिएक्शन जहां जहां पे आ रही है उसको एक अलग कॉपी में लिखते रहिए, ठीक है। तो वहीं से आपकी नेम रिएक्शन भी हो जाएगी, तो उसके लिए पर्टिकुलर कोई बुक पढ़ने की जरूरत नहीं है, पर्टिकुलर कोई वीडियोस भी देखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। नाउ यहाँ पे आपका जो ऑलमोस्ट जो organicchemistry वो कंप्लीट खत्म हो जाएगा। अगर आपको लगता है कि ये सब आप तीन महीने में कर पाओगे तो बहुत अच्छी बात है, अगर इससे थोड़ा ज्यादा टाइम लगता है तो अगर आप GATE के लिए कर रहे हैं तो इसी को करने की जरूरत है। अगर आप CSIR-NET की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो I don't think कि इतना टाइम वेस्ट करने की जरूरत है, क्योंकि ने, नेट में भी फिर भी क्या होगा, आपके क्वेश्चन एग्जाम में गलत ही होने वाला है, ठीक है। इतनी मेहनत करेंगे फिर भी क्वेश्चन गलत होने वाला है, सो it's better कि बाकी मेहनत अपनी फिजिकल और इनऑर्गेनिक में करें, बट organicchemistry को निगलेक्ट नहीं करना है, करते ही जाना है, जितना भी आपको करना है कर लो, ठीक है। बट सिर्फ organic के पीछे टाइम वेस्ट नहीं करना है, सबसे पहले अपनी प्रायोरिटी होनी चाहिए इनऑर्गेनिक और फिजिकल, उसके बाद हम organic को प्रायोरिटी देंगे, ठीक है। अगर वो दोनों हो गए हैं फिर उसके बाद अगर आपको टाइम है तब आप organicchemistry में इतना टाइम इन्वेस्ट कीजिए, अदरवाइज टाइम देने की जरूरत नहीं है। तो आपने organicchemistry में जितना किया है उतना सफिशिएंट है, राइट। अब दूसरी चीज कि जैसे मैंने आपको आगे बताया कि जो अपनी Clayden का जो चैप्टर नंबर, जस्ट वेट मैं आपको दिखा देता हूँ, स्टीरियो केमिस्ट्री में, ठीक है, थर्टी टू नंबर का चैप्टर और thirty three, thirty third number का चैप्टर, ठीक है, तो वो आपको कब पढ़ना है। देखिए ये जैसे ही आपका खत्म हो जाता है, आ, मान लीजिए आपका रिएक्शन मैकेनिज्म यहाँ से खत्म हो जाता है, ओके, रीअरेंजमेंट, ओके, यहाँ से स्टार्ट करना है। रिएजेंट, रिएजेंट से पहले आपको थर्टी टू नंबर का चैप्टर और थर्टी थ्री नंबर का चैप्टर पढ़ लेना है, ठीक है। तो वहां से आपकी जो स्टीरियो सिलेक्टिविटी वगैरह जो क्वेश्चंस होते हैं वहीं पे हो जाएंगे। नहीं, एक काम कीजिए, आप रिएजेंट पहले खत्म कर लीजिए, उसके बाद वो करिए, क्योंकि वहां पे भी थोड़ा बहुत रिएजेंट का रोल आएगा। तो अगर आप बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं, आपको बिल्कुल केमिस्ट्री नहीं आती, तो वहीं पे थोड़ा आपका इश्यू हो जाएगा। तो हेटेरोसाइक्लिक से पहले आप कर लीजिए, ठीक है, हाँ पक्का, हेटेरोसाइक्लिक से पहले आप चैप्टर 32 नंबर का और 33 नंबर का जो चैप्टर है उसको पढ़ लीजिए, उसके बाद आप हीट्रोसाइक्लिक केमिस्ट्री आप स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। So this was all about the organic chemistry कि organic chemistry को हमें कैसे पढ़ना है। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आपको पता ही है आपको क्या करना है, ठीक है। तो अगर आपको और भी कोई डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट्स कर सकते हैं, उसके रिलेटेड मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको आंसर दे दूंगा। Thank you very much for the watching.